हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो वीनुस होमफोड आज है फ्राइडे और डे है 47 तो गाइस आजकल मैं एक ही लंच बॉक्स पैक करती हूं क्यूंकि मेरी बेटी के हाफ यह एले एक्जाम चल रहे हैं तो वो लंच घर पर आकर ही करती है तो चलिए देखते हैं आज का लंच बॉक अनार दोनों बच्चे अनार खुश होकर खाते हैं पूरा बॉक्स वाट खाली होकर आता है और राथ को यह अनार मैंने चील कर रखती है ता फ्रेज में साफ करके अच्छे से धोकर तो यह दोनों फूट बॉक्स रेडी हो गए है अब लंच बॉक्स टैक कर लेते हैं आप स्नेकस रहने दो आज आपने परेबरिट आलो गोवी की सब्जी बनाई है तो इसलिए मैं उसके लिए आज सब्जी में आलो गोवी दूगी और इसलिए मैंने साथ में डाल दी है चपाथी और यह उसकी फेवरिट सबजी आलो गोवी वैसे मैंने मैकरोली बॉयल करके रखती थी बट उसका मूर चेंज हो गया जैसे ही उसने यह सबजी देखी तो यह मैंने अपने लिए बनाया थी मतलब लॉंच टाइम पे तो यह देखिए आलो गोवी सबजी मैंने डाल दी है तो यह बहुत ही बढ़िया बात है और स्नैक से जितने ज़्यादा दूर रहे उतना ही अच्छा है अब इसके साथ ही मैं डाल दूंगी दो टॉफी बच्चों को कई वर स्कूर में जैसे मेर्ची लग जाती है तो उसके साथ में बाद में खाना खाने के बाद उसके लिए तो डालते हैं और ऑषिए लग इसके फेड़र टॉफी भी है यह दो बच्चों की फेडरेट है मैलोडी चॉकलेटी टॉफी और यह डाल दूंगी मैं साथ में तही में फ्रेश होमेड दही है तो दही के साथ तो बच्चों हमेशा तही में अच्छी से अपना लण्च एप जोए करते हैं इसलिए में हमेशा बच्चों के लट ऑक्स में दैए हूंjar ददी के साथ ही अपना खाना वह पूरा करते हैं यह हमारे लंच बॉक्स एडिए और स्नक्स में मैं डाल रही हूं उसके लिए चिप्स तो यह मैं डाल दूंगी बच्चे ना दूसरी के लंच बॉक्स देखते है तो वही खाने के जिद करते हैं तो इसलिए उनको जो भी हो मांगे हो देना पड़ता है फ्राइडे को तो यह चिप्स मैंने डाल दिये और यह मैं साथ में दे रही हूँ उसको फ्रोटी और लास्ट में मैं रखतूंगी वाटर बॉटल्स तो यह रही हमारे आज के लंच बॉक्सिस आपको कैसी लगी जरूर बताना और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्यू बाबाई